नमस्कार दोस्तों, मैं Pradeep Kumar tutorial website dot com में आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम देख रहे हैं Angular की सीरीज और प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि कैसे हम Angular के अंदर स्विच का यूज करते हैं। और I hope आपने प्रीवियस वीडियो देखा होगा तो आपको ये लेआउट याद होगा जो यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है, जिसमें हमने यहाँ पे कंडीशन लगाया था, रेड सेलेक्ट करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको रिजल्ट दिखता है। ये यहाँ पे हमने स्विच का यूज किया था। I hope आपको ये कोड भी याद होगा जिसमें कलर हो यहाँ पे हमने इस तरीके से डिसाइड किया था। अगर प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, या फिर आप हमारे चैनल पे जाके इस वीडियो को देख सकते हैं ngSwitch के बारे में, या वीडियो सेक्शन में भी जाके इसको मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में सारे Angular की सीरीज को भी देख सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम बात करते हैं logical operator के बारे में कि Angular के अंदर हम logical operator अगर हमें परफॉर्म करना है तो कैसे करेंगे। logical operator का मतलब ये हुआ कि जैसे ngIf आपने देखा होगा, ngIf का जो हमारा वीडियो है अगर आपने देखा होगा तो उसमें हम अभी कंडीशन चेक करा रहे थे, एक सिंगल कंडीशन चेक करा रहे थे, ठीक है, कि मान लीजिए हमने चॉइस या फिर किसी कलर की वैल्यू पास की है तो ये कंडीशन, मतलब इस कंडीशन में आपको ये डाटा दिखे, नहीं की है तो ये डाटा दिखे। बट अब कंडीशन यहाँ है कि एक से ज़्यादा अगर हमें कंडीशन अप्लाई करनी है तो चेक करानी है। If condition के अंदर मान लीजिए तीन से चार कंडीशन है जिसको कि हमें चेक कराना है, तो उसके लिए एंड और इनका यूज करेंगे, ठीक है। तो वो हम कैसे यूज करेंगे Angular के अंदर मल्टीपल, क्योंकि अभी तक आपने जो देखा है ngIf और एल्स और then का, उसके अंदर सिंगल कंडीशन हमने चेक कराए थे, मल्टीपल का कोई ऑप्शन अभी तक नहीं था, यानी मल्टीपल मीन्स की ऑपरेटर का यूज करके हमने नहीं देखा था कि कैसे कंडीशन को अप्लाई करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो में कंप्लीट करते हैं इस टॉपिक को। तो बता दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी उस भी टाइम है आपको सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। साथ ही साथ आपको याद होगा कि मैंने हर बार बताया है कि courses dot tutorial website dot com ये हमारा पोर्टल है। यहाँ पे जाके जितने भी हमारे यूट्यूब पे कोर्सेज हैं वो सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। डायरेक्टली आप यहाँ पर जाकर एक एक कोर्स को आप चेकआउट कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ भी कोई चार्ज नहीं है। तो चलिए आप कोड पे चलते हैं, कोड पे चलते हैं और यहाँ पे ये लेआउट है, तो इस स्विच का कोड था, तो इसको मैं एक बार के लिए कमेंट कर देता हूँ यहाँ से, क्योंकि इस कंडीशन में जो हम करने जा रहे हैं इसमें इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कंट्रोल जेड, ओ सॉरी यहाँ पे गलत हो गया, हमें यहाँ से लेकर कोड को कमेंट करना है, कहाँ तक, जहाँ तक ये डिव है, सिंपल, ठीक है। सेव करेंगे, सेव करेंगे और पेज पे जाएंगे तो अब लेआउट रिफ्रेश हो जाएगा, जैसे ही होगा पेज पे गए तो अब यहाँ पे क्लीन हो गया हमारा सारा। चलते हैं एडिटर के अंदर। अब यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपने यहाँ पे टी एस फाइल जो है app dot component dot T S file, इसमें से हम एक नया कंडीशन यहाँ पे बना लेते हैं। कंडीशन क्या बना लेते हैं, is login, अगर यूजर लॉगिन है, ठीक है, L O G E D logged in equal to true, ये कंडीशन हम यहाँ पे पहला कंडीशन हमारा है, क्लियर। अगर यूजर लॉग्ड इन है, अब यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे एक डिव लेते हैं सिंपल, ठीक है। डिव में हमने आपको बताया था हम स्टार एन ngIf का यूज करते हैं, अब कंडीशन चेक कराना होता है, ठीक है। अब कंडीशन क्या चेक कराना है, इज लॉग्ड इन, यानी कि ये जो हमारा वेरिएबल जो हमने यहाँ पे डिफाइन किया है, अगर ये ट्रू यहाँ से पास होता है तो हमें क्या हो, इसके अंदर हम एक डाटा या एच वन टैग डिफाइन लिख लें, एच वन या एच टू टैग कुछ भी आप लिख सकते हैं। मान लीजिए हम एच वन लिख रहे हैं, यहाँ पे लिख देते हैं user logged in, clear, save करते हैं। अब जैसे ही सेव होता है, अब पेज पे चलेंगे तो आपको यहाँ पे यूजर लॉग्ड इन आ रहा है परफेक्टली। लेकिन अब कंडीशन यह है, हम मान लीजिए यहाँ पे और भी कंडीशन लगा देते हैं कि यूजर तो लॉग्ड इन है ठीक है, लेकिन ये यूजर का जो नेम होगा वो होना चाहिए एडमिन। ये हमारा दूसरा कंडीशन है, ये भी चेक कराना है। सिर्फ यूजर लॉग्ड इन है से मतलब नहीं है, यूजर एडमिन होगा तब भी काम करे। तो अब यहाँ पे कंडीशन अगर चेक कराना होगा तो उस केस में फिर यहाँ पे आप कैसे करोगे, मान लीजिए यूजर लॉग्ड इन नहीं है, एल्स कंडीशन में हम जाते हैं और यहाँ लिख देते हैं कि यूजर लॉग्ड इन नहीं है, तो यहाँ पे आपको एक दूसरा यहाँ पे हम एक बनाएंगे जो कि हमने बनाया था N G template, N G dash template, ठीक है, क्लोज हो गया, ये हो गया। और यहाँ पे देते हैं आईडी और नॉट लॉग्ड इन, इस तरीके से, या लॉग आउट कुछ भी आप यहाँ लिख सकते हैं। नहीं है तो यहाँ पे ये वाला कॉल हो जाए। सेव करते हैं। अभी कंडीशन में हमारा क्या आएगा, यूजर लॉग्ड इन, इसके अंदर हमने अभी कुछ लिखा नहीं है, एच टू टैग में लिख देते हैं user not logged in, simple इतना सा। तो जैसे कंपाइल हुआ यहाँ पे आया, यहाँ पे आ रहा है यूजर लॉग्ड इन, क्लियर, यहाँ पे सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारा कंडीशन मैंने क्या बताया कि यहाँ पे यूजर नेम भी चेक कराना है कि यूजर नेम जो है वो हमारा मैच करे एडमिन से। तो वो कैसे कराएंगे, वो यहाँ पे कराने के लिए हमें अब यहाँ पे यूज करना होगा एंड का ऑपरेटर, ठीक है, एंड logical operator. तो एंड यूज करने के लिए सिंपल आपको क्या करना है, इसी के अंदर यहाँ पर जाना है, इस तरीके से एंड लिखेंगे, user name equal to equal to check कराएंगे सिंगल कोट्स, क्योंकि यहाँ पे हमने बाहर डबल कोट्स रखा है इसलिए अंदर के और सिंगल कोट्स रखेंगे, और यहाँ पे चेक कराएंगे एडमिन। क्लियर, सेव करते हैं, पेज पे चलते हैं। तो अभी भी हमारा क्या आना चाहिए, user logged in condition, user logged in आ रहा है, परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर हम यहाँ पे एडमिन की जगह अब हम कुछ और लिख दें, जैसे मान लीजिए मैं अपना नाम लिख देता हूँ, ठीक है, तो अब ये कंडीशन मैच नहीं होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे यूज़र नेम चेंज हो गया और यहाँ पे चेक करेगा तो पहले यहाँ पे चेक करेगा लॉग्ड इन है जो कि सही है, बिल्कुल ट्रू है, यानी कि ये कंडीशन मैच कर रहा है। बट अब सेकेंड कंडीशन जो है एंड के साथ ये मैच नहीं कर रहा है, तो इस केस में अब क्या होगा, ये कॉल नहीं होगा। इस केस में अब क्या जाएगा, एल्स के कंडीशन में जाएगा और यहाँ पे आएगा यूजर नॉट लॉग्ड इन। चलते हैं पेज पे, तो यहाँ देखिए यूजर नॉट लॉग्ड इन, मतलब ये भी सही कंडीशन काम कर रहा है। तो ये हमारा कौन सा ऑपरेटर है, and operator है। अब इसी को कॉपी करते हैं और यहाँ पे क्लोन करते हैं, ठीक है, ऊपर करता हूँ मैं, ये दोनों दिखना चाहिए आपको। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो हमने एंड का यूज किया है, अब यहाँ पे हम यूज करते हैं और का, ठीक है, और का यूज इस तरीके से करते हैं और यहाँ पे लिखते हैं user logged in using or operator, ये समझने के लिए मैं लिख दे रहा हूँ, और and operator, using and operator, ये समझने के लिए ये चीज़ मैंने लगाया है कि ये पता चले कि ये जो डाटा आ रहा है वो किस कंडीशन में आपको आ रहा है। सेव करेंगे, अब पेज पे चलेंगे तो अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, ये कंडीशन तो यहाँ पे इस कंडीशन में तो मैच नहीं कर रहा है, बट इस कंडीशन में ये जो लॉग्ड इन ये ट्रू है, बट ये कंडीशन मैच नहीं कर रहा है। फिर भी ये अब डाटा डिस्प्ले होना चाहिए, और कंडीशन में कोई एक भी मैच कर रहा है तो डाटा डिस्प्ले होना चाहिए। तब यहाँ पे दो डाटा डिस्प्ले होगा, पहला क्या होगा, user logged in using or operator, और उसके बाद ये कॉल होगा क्योंकि ये वाला यहाँ पे कॉल हो रहा है। अब यहाँ से इसको हटा सकते हैं, यहाँ पे इसको ना भी रखें तो भी चलेगा। सेव करते हैं पेज पे, चलते हैं यहाँ पे। तो अभी देखिए एक तो आ रहा है यूजर नॉट लॉग्ड इन, जो किसको कॉल करा रहा है, ये वाला पहला कंडीशन यहाँ चेक हो रहा है सबसे पहले, और वहाँ पे चेक कर रहा है एल्स कंडीशन में आ रहा है और सबसे पहले प्रिंट करा रहा है इस डाटा को। उसके बाद आया सेकेंड में, यहाँ पे चेक कर रहा है कि लॉग्ड इन है या नहीं है, यहाँ पे मैच किया कि लॉग्ड इन नहीं है और यूजर नेम एडमिन, यहाँ पे कोई एक कंडीशन मैच करना चाहिए तो ये मैच कर रहा है। तो उस केस में फिर आपको यहाँ पे user logged in using or operator, मतलब और और एंड यहाँ पे परफेक्टली हमारा वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब एक चीज़ और समझिए यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे एंड भी काम कर रहा है और भी काम कर रहा है। अगर हम यहाँ पे इसको ट्रू की जगह फॉल्स कर दें, सेव करें, अब क्या होगा, यहाँ पे लॉग्ड इन फॉल्स हो गया, यूजर नेम भी खत्म हो गया, यहाँ पे प्रदीप एडमिन नहीं है। तो अब इस कंडीशन में क्या होगा, लॉग्ड इन नहीं है, यानी कि ये भी कंडीशन अब मैच नहीं कर रहा है और ये भी कंडीशन मैच नहीं कर रहा है, तो एल्स कंडीशन में ये तो आएगा ही आएगा यूजर लॉग्ड इन। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये भी मैच नहीं कर रहा है, अब यहाँ पे और कंडीशन में भी दोनों में से कोई मैच नहीं कर रहा है, तो अब ये डाटा भी नहीं डिस्प्ले होगा। ठीक है, पेज पे जाएंगे तो सिर्फ सिंगल डाटा आपको दिखेगा, ये वाला।
देखिए यूजर नॉट लॉग्ड इन, मतलब अब क्या है, ना तो ये मैच कर रहा है ना तो ये मैच कर रहा है और ऑपरेटर के अंदर, इसके अंदर भी ये भी मैच नहीं कर रहा है, ये भी मैच, ये तो and operator है, इसमें दोनों चाहिए। लेकिन अब यहीं पे प्रदीप की जगह यहाँ पे एडमिन कर दें, ऊपर फॉल्स रखें, ठीक है, ऊपर तो फॉल्स है, यहाँ पे एडमिन हो गया। इस कंडीशन में अब क्या हो रहा है, इसमें तो सेम कंडीशन है, दोनों मैच में से एक मैच नहीं कर रहा है तो एल्स कंडीशन में ही आएगा, मतलब ये डाटा आएगा। लेकिन अब यहाँ पे ये फॉल्स हो रहा है बट ये आपको अब ट्रू मिल रहा है, यानी कि ये कंडीशन मैच कर रहा है। तो इस केस में अब और ऑपरेटर का भी डाटा यहाँ पे शो होना चाहिए। ये देखिए user logged in using or operator perfectly work कर रहा है। मान लीजिए कि दोनों केस में, अब देखिए यहाँ पे और भी है एंड भी है, दोनों हमने यहाँ यूज किया है, और इस केस में हम क्या कर रहे हैं कि दोनों को मैं ट्रू कर रहा हूँ, यानी कि ये जो लॉग्ड इन भी ट्रू है और यूजर नेम भी एडमिन है। तो अब इस केस में क्या होगा कि ये भी मैच कर रहा है और ये भी मैच कर रहा है, मतलब ये एंड कंडीशन मैच कर रहा है, तो ये डाटा तो हमारा प्रिंट होगा, यहाँ तक तो क्लियर है। लेकिन यहाँ पे अब देखिए और ऑपरेटर के अंदर ये भी मैच कर रहा है और ये भी मैच कर रहा है, अब तो दोनों मैच कर रहे हैं इस कंडीशन में। तो इस कंडीशन में अब ये प्रिंट होना या नहीं चाहिए या होना चाहिए, अब ये आपके समझने वाली बात है। एंड का तो समझ में आता है, दोनों कंडीशन मैच कर रहा है तो ये तो प्रिंट होगा ही होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट अब और के कंडीशन में अगर हम चेक करें तो ये भी मैच कर रहा है, ये अब दोनों ही मैच कर रहे हैं, दोनों कंडीशन ट्रू है, बट यहाँ ऑपरेटर कौन सा है, और का है। तो चलिए रिजल्ट को देखते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए दोनों यहाँ पे डाटा आपको दिख रहा है, user logged in using and operator भी दिख रहा है, user logged in using or operator भी दिख रहा है। मतलब क्लियर हो गया कि दोनों ट्रू है तब तो ये तो दिखेगा ही। इस कंडीशन में भी, मतलब और के कंडीशन में भी अगर दोनों ट्रू है तो भी दिखेगा। तो ये आपको और और and operator यहाँ पे क्लियर होगा, कोई डाउट नहीं होगा। इसी तरीके से और भी जो logical operator हैं उनको हम परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे ग्रेटर देन इक्वल टू, मान लो कोई वेरिएबल की बात करते हैं, यहाँ पे मान लो मैं एक वैल्यू देता हूँ, ठीक है, यूजर नेम, या यहाँ पे देते हैं कि स्कोर, मान लो कोई स्टूडेंट है जिसने कुछ स्कोर किया, स्कोर इक्वल टू मान लीजिए हंड्रेड का हमने स्कोर है, यहाँ पे किसी को एट्टी मिल गया, ठीक है, सेव करते हैं और यहाँ पे कंडीशन लगाते हैं, नीचे एक डिव लेते हैं, एक नया डिव बनाते हैं, ठीक है, यहाँ पे चेक कराते हैं सबसे पहले स्कोर, ठीक है, स्कोर अगर ग्रेटर देन, ठीक है, और इक्वल टू किसके होगा, 75 के, 75 से ऊपर ग्रेटर देन इक्वल टू है, तो यहाँ पे लिखेंगे फर्स्ट पोजीशन, मतलब फर्स्ट रैंक मिला है, फर्स्ट रैंक में आप आ गया। सिंपल इसी तरीके से नीचे और एक दो तीन करेंगे, यहाँ पे चेक करेंगे अगर सिक्सटी फाइव है, मान लीजिए ये फिफ्टी सिक्सटी से ऊपर गया और इक्वल टू है तो भी ये नहीं आना चाहिए। हम अब चेक करेंगे कि सिक्स टू से क्या है, लेस देन है। अगर सिक्सटी से लेस देन या सेवेंटी फाइव से लेस देन, सिक्सटी नहीं सेवेंटी फाइव से लेस देन है, ठीक है, तो इस कंडीशन में आए सेकेंड, सेकेंड रैंक। अब पेज पे चलते हैं। अभी हमारा स्कोर की वैल्यू क्या है, यहाँ पे एटी है, और यहाँ पे कंडीशन चेक कर रहे हैं तो ये कंडीशन मैच कर रहा है, और इस कंडीशन की बात करें तो ये मैच नहीं कर रहा है क्योंकि लेस देन नहीं है। तो यहाँ पे अब डाटा देखते हैं, यहाँ पे आपको दिखा फर्स्ट रैंक परफेक्टली सही दिख रहा है। लेकिन अगर यही हम यहाँ पे सिक्सटी कर दें, सेव करें तो पेज कंपाइल हुआ। अब यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आ गया सेकेंड रैंक। ये तो ये हो गया कि अगर हमें वैल्यू कंपेयर करनी है तो भी हम इस तरीके से कंपेयर कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे एंड लगा, यहाँ पे एंड या और का भी कर सकते थे कंडीशन, मतलब यहाँ पे अगर हम ये लगा लें और, ठीक है, और यहाँ पे लिख दें स्कोर इज ग्रेटर देन सिक्सटी, ठीक है, स्कोर देखो यहाँ तो है सेवेंटी फाइव और यहाँ पे score is greater than sixty and यहाँ एक और लगाते हैं एंड, ठीक है, एंड स्कोर, ये आपके ऊपर जितना चाहे कंडीशन अब यहाँ पे लगा सकते हैं, स्कोर इज लेस देन सेवेंटी फाइव। अब यहाँ पे कंडीशन क्या चेक होगा कि स्कोर साठ से ज़्यादा होना चाहिए और सेवेंटी फाइव से कम, अगर ये है तो भी हमारा फर्स्ट रैंक आना चाहिए। सेव करता हूँ, यहाँ पे हमारा क्या है डाटा सिक्सटी, यानी कि सिक्सटी से सिक्सटी फाइव कर देते हैं, सिक्सटी फाइव कर देते हैं, सेव करते हैं। तो अब इस केस में हमारा क्या होगा कि ये दोनों डाटा हमें डिस्प्ले होने चाहिए। ये देखिए फर्स्ट रैंक भी हो गया, सेकेंड रैंक भी यहाँ पे डिस्प्ले हो गया कंडीशन के अकॉर्डिंग, क्योंकि चलो ये कंडीशन तो मैच नहीं कर रहा है, बट और ऑपरेटर में आया ये कंडीशन मैच कर गया, and operator में सेवेंटी फाइव से लेस देन ये भी मैच कर गया। तो इस वजह इस तरीके से हम मल्टीपल यहाँ पे लगा सकते हैं कंडीशन। लेकिन अगर हम इसको इन दोनों को एक समझें कि इन ये दोनों एक ऑपरेटर में आ जाए तो फिर यहाँ पे दिक्कत होगा। जैसे हम नॉर्मली अगर देख लेते हैं इस तरीके से हम लिख दें कि इन दोनों एक एक में इन दोनों में से कोई एक कंडीशन मैच करना चाहिए एंड ये वाला मैच करना चाहिए। सेव करते हैं और पेज पे चलते हैं तो ये देखिए फर्स्ट सेकंड दोनों आ रहे हैं। लेकिन यही हम थोड़ा सा ट्विक कर दें, ट्विक क्या है कि हमारा वैल्यू क्या है सिक्सटी फाइव है, जो कि इनमें से एक कंडीशन मैच कर रहा है, मतलब सिक्सटी से बड़ा है, ठीक है, बट स्कोर जो है वो क्या है, लेस देन है किससे, 60 से। ये हम कंडीशन लगा 63 कर देते हैं कंपेयर करने के लिए, ठीक है, 65 नहीं 63 से। मतलब स्कोर की वैल्यू यहाँ पे तो पहला ये मैच करेगा ही नहीं, ठीक है। सेकंड मान लो ऑपरेटर है और है, तो चलो एक ऑपरेटर भी काम कर गया तो परफेक्ट है, आ जाएगा डाटा। लेकिन यहाँ पे अब एंड है, इसके बाद and operator है और and operator में दोनों मैच करना चाहिए, इसमें से कोई एक मैच कर गया प्लस ये भी मैच करना चाहिए। तो ये अब मैच तो कर नहीं रहा है क्योंकि स्कोर की वैल्यू 63 से कम तो है नहीं, तो अब ये वाला फर्स्ट रैंक डाटा नहीं आना चाहिए। पेज पे जाएंगे तो ये देखिए सेकेंड आया, फर्स्ट वाला रिमूव हो गया। लेकिन अगर यही यहाँ पे 65 कर दें तो भी ये फर्स्ट वाला नहीं आएगा क्योंकि लेस देन हमने रखा है, 65 से लेस देन, तो ये देखिए फर्स्ट नहीं आया। लेकिन लेस देन और इक्वल टू दोनों लगा दें तब ये फर्स्ट वाला दिख जाएगा, क्योंकि ये कंडीशन यहाँ मैच कर गया और एंड के साथ ये वाला कंडीशन मैच कर गया, मतलब दोनों से दो कंडीशन यहाँ पे मैच कर गए तो फर्स्ट वाला भी यहाँ पे रैंक कर गया। तो इस तरीके से हम logical operator यहाँ पे यूज कर सकते हैं अर्थ में यहाँ पे। I hope आपको ये चीज़ें क्लियर हो गया होगा, इसमें अब कोई डाउट नहीं होगा ऑपरेटर के बारे में कि अगर हमें ऑपरेटर यूज करना है logical operator Angular के अंदर तो कैसे यूज करेंगे। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें। और मैं फिर से कहूँगा कि सारे कोर्स आप हमारे courses dot tutorial website dot com पर जाके रीड आउट कर सकते हैं, यहाँ से सारे कोर्स मिल जाएंगे आपको।